प्रतिभा को निखारने और अंग्रेजी मीडियम में अध्यन अध्यापन को बढ़ावा देने के लिए स्वामी आत्मनंद इंग्लिश मीडियम स्कूलों की शुरुआत की है नवगठित जिले सक्ती में आठ स्वामी आत्मनंद इस्कूलों के जरिये शिक्षा को बहतर करने का प्रयास किया जा रहा है ऐसे बच्चे जिनके पालक महंगे प्राइविट इस्कूलों में दाखिला करवाने में सक्षम नहीं है वो बड़ी संख्या में आत्मनंद इस्कूलों में पढ़ाई कर फराटेदार अंग्रेजी बोल रहे हैं स्वामी आत्मनंद इंग्लिश मीडियम स्कूल की गुडवत्ता को वहां पढ़ने वाले विद्यार्थियों के सुबानी समझा जा सकता है सबसे पहले तो मैं माननिय भुपेश बगिल जी जो की हमारे 36 गर प्रदेश के CM है मैं उनका बहुत धन्यवाद देना चाहूंगा जो की इतना अच्छा मिशन जो हमको प्रोवाइट कर रहे हैं स्कूल के माध्यम से सभी बच्चों को अच्छा सिक्षा मिलने के लिए बच्चों के मन में ये आत्मविश्वास यूही नहीं उगजा है 36 गर में शिक्षा व्यवस्था को दुरुस्त करने के प्रयास ने इसे पैदा किया है स्वामी आत्मनंद इंग्लिश मीडियम सरकारी स्कूलों का केंपस किसी निजी बड़े स्कूल से कम नहीं है जहां बच्चों को उच इस तरी शिक्षन सुविधाय मिल रही है जिसकी वजह से सकती जले के नौनेहालों की चेहरों पर आत्म विश्वास साफ देखा जा सकता है मुकिमंतरी भूपेश बगहल के निर्देशों के अनुरूप इसकूल शिक्षा विभाद द्वारा इन अंग्रेजी स्कूलों में निजी स्कूलों जैसे ही सुविधाय उपलब्ध कराई गई है चतिसगर सरकार इन अंग्रेजी माध्यम के साथ साथ शासकी हिंदी माध्यमिक स्कूलों में अध्यन रत बच्चों को भी आधुनिक साधन सुविधाएं मुहया करा रही है साथ ही अब पालकों में भी भूपेश सरकार की एजुकेशन सिस्टम को लेकर विश्वास बढ़ रहा है भूपेश सरकार की स्वामी आत्मनंद इंग्लिश मीडियम स्कूल लाखो बच्चों के साथ उनके पालकों को बड़ी राहत दे रहा है स्वामी आत्मनंद अंग्रेजी माध्यम स्कूलों की गुडवत्ता और लोग प्रीता के कारण जिले में इन स्कूलों की मांग पढ़ती जा रही है गुपेश सरकार की आगामी शिक्षा सत्र के पूर्व सक्ती जिले के कई स्कूलों में स्वामी आत्मनंद उत्कृष्ट विद्याले खोलने की योजना है गुपेश बगिल सरकार ने इन स्कूलों के जरिये 36 गड़ के बचपन को ही बहतर बनाने का संकल्प साथ लिया है इन नवचारों की चलते ही पूरे देश में 36 गड़ सरकार की चर्चा हो रही है और भवेश का मजबूत 36 गड़ बन रहा है Bureau Report Swaraj Express